कॉपी विद करण का पहला शो कल आन एर हुआ जैसे कि बताया जा रहा था कि ये शो फीमिल पार के साथ स्टार्ट होगा तो बॉली हुट की दो बड़ी ही स्टानिंग और फैंटेस्टिक दिवास डिपिका पादुपॉन और आल्या भत ने इस शो का शुबारम किया शो को ओके ओके कहा जा सकता है क्योंकि शो में इन दोनों की केमिस्ट्री लगबक थीप ठाक थी बट इस वज़े से शाय इन दोनों डिवास ने इस शो को कुछ सादा ही सिरियस ले लिया यानि कि जिस इनसान के शो में सबसे जबादा बात हुई वो थे रंबीर कपूर दिपिका ने बातों बातों में बोला कि जो बॉन्ड वो अब रंबीर के साथ शेयर करती है वो सबसे बेस्ट और सबसे प्रोड़क्टिव है अल्या ओल्सों कंफर्म्ड रिलेशन्शिप विद रंबीर कपूर ओल्थो दिपिका ने शो पर तो अपनी वेडिंगी कोई कंफिमिशन नहीं दी पर 21 अक्टूबर को इस शो के प्रीमियर से पहले ही दिपिका और रंबीर की शादी की कंफिमेशन सभी तक महुत चुकी थ आता है वो भी इतना कॉंट्रिवर्शन नहीं था और दो कोशिंट वर नॉट सो फिल्दी तो डिस्कस अबाउट एंड में आल्या भट ने हैंपर जीता और कुछ जादा चीज़े भार नहीं आए शो से पहली यहीं क्लियर था कि रंबीर और अल्या और दिपिका और रंव कि और आल्या ने कहा देशुड गो टू टू आ सिटी टू वॉक अराउंड हाल्या ने अचानक से इस शो में बॉप भी किया जो क्यूट के साल साथ फनी भी था दिपिका ने एक कनफेशन किया कि उनके लिए रंवीर के साथ काम करना जादा असान है जब कि रंवीर सिंग क के साथ काम करना उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है इस शो में एक गेम थी जिसके अंदर बॉलिवोड के कुछ एक्टिस की बॉड़ी इन्हें दिखाए गई थी और इन्हें पहचानना था कि वो बॉलिवोड एक्टर्स है कौन आल्या से रैपिक पारा राउंड कुछा गया कि वो सिधार मलोत्रा को किसके साथ भूक अप करना चाहें गी तो आल्या ने बड़ी स्मार्टी आंसन किया त्यारा क्योंकि सिधार और प्यारा के डेटिंग रिमर्स आजकल मीडिया में है और जब जैकलिंग की बार थी तो उनने फिर से सिधार का नाम लिया जो की आल्या और सिधार मलोत्रा के ब्रेक अप तब बड़ा रीजन मानी जाती हैं लास्ट सेग्मेंट ने इस शो को ज़रूर थोड़ा इंट्रस्टिंग बना दिया जिसका नाम था नॉट विदाउट माइ फोन टास्क में आल्या ने सुनाक्षी सीना को फोन मिलाया और दिपिका ने शारू खान को दिपिका की बाते सुनकर शारू खान काफे पैनिक हो गए हम इस शो को कुछ जादा बुरा भी नहीं कह सकते और कुछ जादा इंट्रस्टिंग भी नहीं क्योंकि वीवर्स कॉफी विद करन के सिक सीजन में इस से जादा तो ब्रोदर सिस्टर डुओ देखने को मिलता है या सारा अली खान और सैफ अली खान का फादर डॉटर डुओ यह तो हमें नेक्स्ट वीक ही पता चलेगा क्योंकि करन जहोर की आदत है कि वो सारी दीजे बाद में ही डिस्ट्लोज करते हैं और केट्रीना और वरुन ने भी अ कोफी विद करन की स्टिक सीजन की शूटिंग खतम की है तीवी शोर से जूड़ी हर जानकारी के लिए स्टे ट्यून तू रिष्टा टीवी काव